हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का THE VOCAB SHOW में। THE VOCAB SHOW का आज है डे टेन, यानी दसवां क्लास है ये। इससे पहले के नौ क्लासेस को हम लोग पढ़े, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा आप लोगों का, इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद भी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि आप लोगों को अब इस THE VOCAB SHOW का एक इंतजार रहता है हर रात नौ बजे, ठीक है। तो चलिए इस THE VOCAB SHOW को इतना सपोर्ट और प्यार देने के लिए आपका फिर से धन्यवाद, ठीक है। और इसको यूँ ही अधिक से अधिक लोगों तक फैलाते रहिए, जोड़ते रहिए, क्योंकि ये जो THE VOCAB SHOW है ये आपके अंदर वर्ड मीनिंग को लेकर के यानी वोकैबुलरीज को लेकर के एक कॉन्फिडेंस क्रिएट करेगा और यही कॉन्फिडेंस आपको English में भी बूस्टअप करेगा, जिससे आपके अंदर का जो पढ़ने का जो इंटरेस्ट है वो और बेहतर से बेहतर बनने की राह पर अग्रसर होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं THE VOCAB SHOW का, और हर दिन की तरह सबसे पहले कुछ कोटेशन को देखते हैं क्या है। आज हमारे सामने फिर से हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनकी कुछ चंद लाइनें आइए देखते हैं क्या कह रहे हैं ये। A dream is not that which you see while sleeping, it is something that doesn't let you sleep. क्या बात है, बहुत ही शानदार, बहुत ही उम्दा लाइन लिखा हुआ ये। सपने वो नहीं होते जो आपको, हाँ, सपने वो नहीं होते जो आप नींद में सो कर देखते हैं, सपने वो होते हैं जो आपको सोने नहीं देती। तो बहुत ही शानदार लाइन है, A dream is not that which you see while sleeping, मतलब क्या, सपने वो नहीं होते जिसे आप शो कर देखते हैं। तो क्या होते भाई, it is something that doesn't let you sleep, यानी सपने वो होते हैं जो आपको सोने नहीं देते। तो यही ध्यान रखिएगा, अगर आप भी सो करके सपने देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप गलत कर रहे हैं, ठीक है। सपने वो बनाइए या वैसे होने चाहिए जो आपको कभी सोने ही ना दे, है ना। ये आपके अपने ड्रीम्स, आपके सपने होने चाहिए। चलिए बहुत ही दमदार शानदार कोटेशन के साथ शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा। चलिए सही बच्चे तो लाइव आ ही गए होंगे, और एक बार सबको शेयर भी कर दीजिए ताकि सब लोग जुड़ जाए यहाँ पर, है ना। ओके, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। चलिए आ जाइए सब लोग फटाफट लाइव आ जाइए। एक बार सेशन को आप लोग शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हर बच्चों के पास ये पहुँच जाए और फिर जुड़ जाए लोग, ठीक है। और आंसर करना आप लोग फटाफट स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। फर्स्ट सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा, बताइए क्या मीनिंग दिया है एब्सर्ड, है ना। एब्सर्ड का मतलब होता है बेतुका। क्या होता है इसका मतलब? बेतुका या भद्दा होता है या खराब होता है, ऐसा कुछ मीनिंग, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या करेंगे बताइए। इसका सही आंसर मीनिंग से बना है, मीनिंगफुल का मतलब सार्थक होता है, यानी मीनिंग अर्थपूर्ण होता है। इसका अगर मतलब बोले तो क्या इसका मीनिंग क्या होता है? अर्थपूर्ण। इंपॉर्टेंट का मतलब होता है महत्वपूर्ण, है ना।
रेशनल का मतलब होता है लॉजिकल। क्या होता है इसका मतलब? लॉजिकल, जिसको आप बोलते हैं तार्किक। क्या बोलते हैं इसको मीनिंग? तार्किक, ठीक है। और ये मीनिंग दिया है रिडिकुलस। तो आप जानते हैं रिडिक्यूलस का मतलब क्या होता है? रिडिक्यूल का मतलब ही होता है जो किसी चीज का मॉक करते हैं यानी मजाक उड़ाते हैं, ठीक है। तो एब्सर्ड का मतलब बेतुका, भद्दा, खराब, मजाक के सेंस में कर सकते हैं। सही आंसर हो जाएगा रिडिकुलस, ठीक है। इंपॉर्टेंट का कुछ और भी यहां कर सकते हैं मीनिंग, सिग्निफिकेंट लिख सकते हैं आप लोग, सिग्निफिकेंट, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये सब होता है मीनिंग। एक बहुत ही शानदार मीनिंग होता है, क्रिटिकल भी होता है। क्रिटिकल का ही मतलब महत्वपूर्ण होता है। हालांकि क्रिटिकल का मतलब बहुत लोग आलोचक समझते हैं, बट क्रिटिकल का जो सेंस होता है ये भी महत्वपूर्ण के भी अर्थ में हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। वाइटल होता है, वाइटल, वाइटल का मतलब ही इंपॉर्टेंट होता है, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये है, बताइए। ये सब वैसे मीनिंग है जो पहले आप पढ़ भी चुके हैं और काफी ये इंपॉर्टेंट भी है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। सब लोग इसका आंसर करिए। वाह क्या बात है, कोई बच्चे कह रहे हैं जस्ट ज्वाइन करते जाओ और शेयर करते रहो, वेरी गुड। यही जज्बा होना चाहिए आपके अंदर भी, ज्वाइन भी करिए और सबके पास ये फैलाते रहिए। देखिए थोड़ा सा जब मैं आपके लिए हर दिन रात के नौ बजे ये THE VOCAB SHOW लेकर आता हूं, हम तो इस बात से कभी उठते नहीं हैं कि क्या कर रहे हैं भाई, चलो ठीक है, एक दिन हो गया, दो दिन हो गया। तो आपको भी इस बात से बिल्कुल मतलब बेफिक्र होकर के आप खुद पढ़ने के लिए आइए, मतलब रात के नौ बजे लाइव आइए, ज्वाइन करिए इसको। और एक बार जितने भी आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, लाइक फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ठीक है, या व्हाट्सएप ग्रुप, हर जगह इसको शेयर कर दीजिए ताकि जो भी बच्चे इसका लाभ उठाना चाहते हैं उनको ये मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला मीनिंग क्या है हमारा, देखिए कॉर्जियल। कॉर्जियल का मतलब क्या होता है आप जानते हैं? कॉर्जियल का मतलब होता है दोस्ताना बोल सकते हैं आप लोग, है ना, दोस्ताना, या बोल सकते हैं हम लोग मैत्रीपूर्ण। क्या बोलेंगे हम लोग? मैत्रीपूर्ण, मित्रवत व्यवहार करने के लिए। तो इसका सही आंसर यहां क्या हो जाएगा? फ्रेंडली हो जाएगा, फ्रेंडली, ठीक है। और आपने अभी कुछ दिन पहले एक मीनिंग पढ़ा था bonhomie, B O N H O M I E, bonhomie, जिसका मतलब ही था यहाँ फ्रेंडशिप, दोस्ती, है ना, फ्रेंडशिप कह सकते हैं। तो इस तरीके से मीनिंग आपने देखा है कि ये मीनिंग बन रहा है, ठीक है। बोनहोमी का मतलब क्या हो गया? फ्रेंडशिप यानी दोस्ती, ठीक है। तो यही मीनिंग दिया है, कॉर्डियल, फ्रेंडली हो जाएगा। रूड का मतलब कई बार पढ़ चुके हैं, क्रूड या अनसिविलाइज्ड। क्या पढ़े मीनिंग आप लोग? अनसिविलाइज्ड, जिसका मतलब ही होता है असभ्य, गवार टाइप का, है ना। बारवेरस भी कह सकते हैं आप लोग। गवार का मीनिंग क्या होता है? बारवेरस होता है। अलूफ का मतलब होता है अपार्ट, अपार्ट का मतलब अलग, ठीक है। और इसके साथ प्रीपोजिशन फ्रॉम आता है, जैसे अपार्ट के साथ भी फ्रॉम आता है, ठीक है। कोल्ड ठंडा जानते हैं, है ना। चलिए अगला सवाल बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला मीनिंग क्या है बताइए? समचुअस। क्या लिखा मीनिंग आगे बताइए? समचुअस। फटाफट सब लोग आंसर करते आइए बाबू। चलिए ऐसे रहेगा तो मजा नहीं आएगा, जल्दी जल्दी सब लोग शेयर भी करिए और जुड़ते आइए सब लोग। इस तरीके से मजा नहीं आएगा, है ना।
चलिए इसका आंसर बताइए, आपके स्क्रीन पे अगला सवाल आ गया है समचुअस, इसका सही आंसर बताइए क्या होना चाहिए। चलिए कुछ लोगों का सही आंसर तो आ रहा है, ठीक है, हम्म ठीक है। देखिए ध्यान से क्या कह रहा है आप मीनिंग समचुअस। समचुअस का मतलब क्या होता है? समचुअस का मतलब होता है शानदार। क्या इसका मीनिंग होता है? शानदार या वैभवशाली। क्या इसका मीनिंग बोलते हैं हम लोग? शानदार या वैभवशाली, ठीक है, या मीनिंग बोलते हैं हम लोग शानदार। अब वैभवशाली का मतलब यहां क्या हो गया बताइए। तो वैभवशाली का मीनिंग अगर इसको और हम लोग इसका मीनिंग करें तो एक मीनिंग पढ़ेंगे आप लोग मैग्निफिशेंट। क्या पढ़े हैं मीनिंग आप लोग? मैग्निफिशेंट। या भी आप मीनिंग, मीनिंग पढ़े होंगे रेस्प्लेंडेंट। रेस्प्लेंडेंट का मतलब क्या होता है? शानदार होता है, ठीक है। या फिर सिंपल भाषा में कहें तो लाविश भी पढ़े होंगे आप लोग कहीं कहीं। लाविश का मतलब एक्सपेंसिव के अर्थ में होता है, खर्चीला के अर्थ में होता है, है ना। तो मोटा मोटी अगर आप देखें तो ये सब भी इसका मीनिंग SYNONYMS के तौर पे हो सकता है या कई बार आपको दिया हुआ मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ के ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका सही आंसर है क्या होना चाहिए? यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्यूलेंट। ऑप्यूलेंट का मतलब है प्रोस्पेरस, काफी ज्यादा समृद्ध, प्रचुर के अर्थ में होता है, ठीक है। ये बेरिफ्ट का मतलब होता है डिप्राइव्ड। क्या होता है मीनिंग यहां पर? डिप्राइव्ड, डिप्राइव्ड जिसका मतलब होता है वंचित, है ना। मिगर का मतलब होता है अल्प, अल्प का मतलब थोड़ा होता है, ठीक है। स्टिंगी, स्टिंगी मीन्स क्या होता है जी? माइजर, कंजूस, ठीक है। तो इस तरीके से सारा मीनिंग ध्यान रखिए आप लोग, है ना। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आपका है रेंज। क्या लिखा है मीनिंग? रेंज। देखिए भाई आप लोग ऐसे मजा नहीं आ रहा है फिर, है ना। अब THE VOCAB SHOW, अ, दो दिन से थोड़ा सा प्रॉब्लम ये था कि परसों तो इंटरनेट की प्रॉब्लम थी तो उसकी वजह से लाइव नहीं हो पाया, लेकिन मैंने आपको वीडियो तो उपलब्ध करा दिया था, है ना। रात के लगभग करीब करीब दस बजे, मतलब एक घंटे के लमसम में हमने मोबाइल नेट का यूज़ करके वीडियो को प्रीमियर पे लगा दिया था ताकि आप लोग उसको देख सकें। कल के क्लास में भी कुछ ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम था तो मैंने उसके बदले में फिर कल the talk show रखा था, जहां पर आपकी जितनी समस्याएं अब तक आई थी मेरे पास, है ना, उस पर हमने चर्चा किया था। तो चीज़ें गैप नहीं हो रही है, ठीक है, इसीलिए आपको ये कंटिन्यूअस, अ, तरीके से इसका यूज़ करना भी है और कंटिन्यूटी मेंटेन करना है अभी आपको, ठीक है। ऐसे ब-, मजा आएगा, बताइए। चलिए ठीक है, आगे बताइए सही इसका आंसर क्या हो जाएगा? रेंज का सही आंसर क्या होगा बताइए। हाँ, राज सिंह, सब राज सिंह जुड़े हैं और शनि है, अजीत है, स्टडी, विक्रम, अंजनी, ठीक है, पवन। चलिए सभी लोग आइए और शेयर भी करिए भाई आप लोग, है ना। बोलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा रेंज का? W R E N C H, range का सही आंसर क्या हो जाएगा? रेंज का सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए फटाफट।
आंसर बताइए जल्दी जल्दी आप लोग, है ना। रेंज का सही आंसर, सही आंसर बताइए। तो रेंज का मतलब होता है किसी से क्या करना, किसी से फोर्सिबली कोई चीज झपट लेना या छीन लेना, ठीक है। हाँ, कुछ लोगों का सही आंसर मैं देख पा रहा हूं, ठीक है, वेरी गुड। चलिए, रेंज का मतलब क्या होता है? फोर्सिबली यानी जबरदस्ती कोई चीज छीन लेने के अर्थ में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं यहाँ पे छीन लेना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेस्ट। क्या हो जाएगा? Wrest, W R E S T, wrest, ध्यान रखिएगा। रिजेक्ट का मतलब होता है कोई चीज रिजेक्ट कर देना, अस्वीकार करने के अर्थ में। सप्लाई जानते हैं आपूर्ति करना होता है, और डिटर का मतलब होता है रोकना। क्या होता है इसका मतलब? रोकने के अर्थ में होता है डिटर, ठीक है ना, मना करना, रोकना, स्टॉप करना, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए आप लोग। रिजेक्ट को आप बोल सकते हैं रिपील भी कर सकते हैं, रिपील है ना, रद्द करने के अर्थ में होता है, ठीक है। रिपील मीन्स क्या होता है? रद्द करना, रिजेक्ट होता है, रिपील होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल मीनिंग दिया डिस्पाइस। क्या लिखा है मीनिंग आगे? डिस्पाइस। देखिए मीनिंग जो है ना, ऑप्शन उल्टा पुल्टा हो गया, पता नहीं टाइप करने में शायद। जो करेक्शन करवाए थे हम लोग वहाँ पे, तो उसका मीनिंग था यहाँ पे फ्लैशी, और वहाँ एवॉर था, A B H O R था ना उसमें, उसका इसमें आ गया है ऑप्शन। देखिए बाबू, डिस्पाइस का जो सही आंसर है, इसका ऑप्शन गलत है, करेक्शन कर लीजिए आप लोग। यहाँ पर इस ऑप्शन को काट के कर लीजिएगा abhor, A B H O R, abhor, ठीक है। तो डिस्पाइस मीन्स क्या होता है बताइए? डिस्पाइस का मतलब होता है, डिस्पाइस का मतलब होता है नफरत या घृणा, हेट, है ना। इसका मतलब होता है नफरत या घृणा करने के अर्थ में। इसका सही आंसर हो जाएगा एवॉर हो जाएगा, A B H O R, abhor, ठीक है। सही इसका आंसर क्या होगा? एवॉर, डी नंबर। एडमायर का मतलब होता है प्रशंसा करना, और एडोर दोनों का मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना होता है। एडोर का मतलब ही प्रशंसा करना होता है और एडमायर का मतलब प्रशंसा करना होता है। इसको आप प्रेज भी कर सकते हैं, P R A I S C, praise, ठीक है। अप्रूव के साथ प्रीपोजिशन ऑफ आता है। अप्रूव का मतलब होता है सैंक्शन। क्या होता है इसका मतलब? सैंक्शन, यानी मंजूरी देने के अर्थ में। क्या बोलते हैं हम लोग? मंजूरी देना या मंजूरी प्रदान करना, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। बताइए अगले सवाल का सही आंसर क्या हो जाएगा? फैशन। फैशन का सही आंसर कई बच्चे कह रहे हैं एवोरेंस, एवोरेंस उसी से बना है, एवोर से बना है एवोरेंस, है ना। आरजी अट्रैक्टिव, वेरी गुड, ऐसा ऐसा नाम है बताइए। <laughs> चलिए बताइए आगे अगला मीनिंग। छह का सही आंसर क्या हो जाएगा? छह का सही आंसर। फैशन मीन्स क्या होता है बताइए आप लोग। आप जानते हैं फैशन का मतलब होता है टू अटैच के अर्थ में, अटैच यानी जोड़ना या बांधने के अर्थ में होता है, है ना। फैशन मीन्स क्या होता है? टू अटैच यानी जोड़ना, अटैच करना, ऐड करना, ठीक है। तो यहां पे सही आपका आंसर होगा एफिक्स, है ना। हॉल्ट का मतलब है विराम, हॉल्ट। अलाउ का मतलब अनुमति देने के अर्थ में, इसको लेट बोलते हैं, लेट।
अनुमति देना। हरी का मतलब होता है जल्दबाजी में, hasten, H S T N hasten, जल्दबाजी या शीघ्रतापूर्वक बोल सकते हैं। एक फ्रेज होता है इन आ हरी, क्या होता है मीनिंग? इन आ हरी, ठीक है, उतावलापूर्ण जल्दबाजी में होता है, ध्यान रखिएगा, है ना। इन आ हरी का मतलब क्या बोलेंगे? शीघ्रतापूर्वक। ये फ्रेज होता है। इस तरीके से कुछ और फ्रेज ध्यान रखिए आप लोग, जैसे इन आ फिक्स बोलते हैं हम लोग। इन आ फिक्स का मतलब होता है इन आ डायलेमा, क्या होता है? दुविधा में होना, दुविधा में। तो ये सब कुछ एक्स्ट्रा वर्ड है जिसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बताइए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये है, गॉडी। फिर देखिए ऑप्शन चेंज हो गया इसका। गॉडी करेक्शन करवाए थे ना, कराए थे करेक्शन, इसका फ्लैशी लिखवाए थे, लगता है पीडीएफ पहले वाला ही आ गया क्या, ऐसा लग तो रहा है। तो ऑप्शन कैसे फिर गलती उल्टा पुल्टा हो गया। देखिए वो इसको करेक्शन कर लीजिएगा, इसमें कर लीजिएगा आप लोग ऑप्शन फ्लैशी, है ना, इसका आप लोग कर लीजिएगा ऑप्शन इसमें फ्लैशी कर लीजिएगा, F L A S H Y flashy, ठीक है। ये हो गया थोड़ा चेंज, उसका ऑप्शन इसमें आ गया, इसका ऑप्शन उसमें चला गया, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान रखिए आप लोग, है ना। तो गॉडी मीन्स क्या होता है? भड़कीला होता है, जानते हैं आप लोग। गॉडी मीन्स क्या होता है? भड़कीला। सोई बोल सकते हैं आप लोग, सोई, S H O W Y, सोई। इसका सही आंसर आ जाएगा फ्लैशी, है ना, ठीक है। चलिए प्लेन का मतलब तो सिंपल होता है, ये दोनों साइनो हो गया, प्लेन का सिंपल, ये दोनों इसका क्या हो गया? साइनो हो गया, है ना। प्रॉपर मतलब उचित होता है, तो सही इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन फ्लैशी, ठीक है। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है आपका, देखिए लॉफ्टी, क्या लिखा है मीनिंग आगे? लॉफ्टी। चलिए राहुल गुप्ता जुड़े हैं, सौरभ प्रकाश जुड़े हैं, एक बार सभी के पास शेयर कर दीजिए भाई आप लोग फटाफट, है ना। ऐसे मजा आएगा बताइए, ऐसे मजा नहीं आएगा। आप लोग इसको शेयर भी करते रहिए। हम्म, सवाल नंबर आठ का सही आंसर बताइए। लॉफ्टी, लॉफ्टी मीन्स क्या होता है? लॉफ्टी का मतलब होता है हाई, ऊंचा होता है, जानते हैं आप लोग, है ना। तो इसका सही आंसर क्या करेंगे? टॉवरिंग, ठीक है। जबकि हम्बल का मतलब होता है मोडेस्ट, विनम्र होता है, हम्बल मीन्स मोडेस्ट यानी विनम्र, ठीक है। डिस्कॉर्ड का मतलब क्या होता है? डिस्कॉर्ड मतलब होता है असहमति, जबकि एकॉर्ड का मतलब होता है सहमति के अर्थ में, एकॉर्ड, है ना। और डिस्कॉर्ड मीन्स क्या होता है? असहमति होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या होता है? कविटेड, क्या लिखा है मैंने आगे? कविटेड। किसी से कविटेड मीन्स क्या होता है? जैसे बहुत सारा ऐसा यूज करते हैं हम लोग पावर के लिए, पैसा के लिए, जो आप दूसरों की चीजों को अपने पास ले लेते हैं, यानी अपनी इच्छाओं को बढ़ा देते हैं आप, ठीक है ना। तो कविटेड का मतलब होता है डिजायर्ड, ठीक है। क्या यहां बोलेंगे मीनिंग? कविटेड। सही आंसर क्या कर, क्या, क्या करेंगे बताइए? लालची भी कह सकते हैं, लालचीपूर्ण क्या करना, वेट वेट वेट, लालचीपूर्ण तरीके से प्राप्त करना या पाने के अर्थ में होता है। इसका सही आंसर यहां क्या हो जाएगा? डिजायर्ड, है ना। कवर का मतलब कवर करने के अर्थ में, डिस्पाइस अभी आपने पढ़ा, हेट के अर्थ में होता है, नफरत होता है, या एवोरेंस होता है, एवोर, है ना। सेम ही मीनिंग यहाँ पे आ रहा है। रिनाउंस का मतलब आपने पढ़ा था त्याग करना होता है। रिनाउंस मीन्स क्या होता है? त्यागना होता है, त्याग करना, रिनाउंस, ठीक है। जबकि एक मीनिंग होता है डिनाउंस। डिनाउंस का मतलब होता है निंदा करना। क्या होता है इसका मतलब? निंदा करना होता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये है, शोभ। क्या लिखा है मैंने आगे? शोभ। शोभ का मतलब क्या होता है बताइए? शोभ का मतलब क्या होता है फटाफट बताइए। शोभ का मतलब किसी को क्यों नहीं मारना, ऐसे ऐसे करते हैं हम लोग ना हाथ से, ये क्या होता है? शोभ होता है, ठीक है। यानी यहां सही आंसर क्या करेंगे बताइए? सही आंसर करेंगे यहां पर पुल, ठीक है। धक्का देने के अर्थ में होता है शोभ, पुल, खींचना, सब वही मीनिंग है। साउट चिल्लाना होता है, पोक मतलब किसी को पोक करना, हॉल्ट विराम। काफी सब आसान सा वर्ड है, हम लोग आगे बढ़ते आते हैं फटाफट। अगला सवाल है टुमल्चुअस या ट्यूमल्च, इसका सही आंसर बताइए। ट्यूमल्ट या ट्यूमल्चुअस का सही आंसर जल्दी बताइए आप लोग। देखिए इस THE VOCAB SHOW को आपको तो रेगुलर बेसिस पे देखना चाहिए भाई आप लोग, है ना, क्योंकि यकीनन ये आपके लिए बहुत बड़ा रामबाण साबित होगा एग्जाम में। ग्यारह का सही आंसर बताइए, ग्यारह का सही आंसर। कुछ लोगों का सही आंसर आ रहा है अभी, ठीक है। ट्यूमल्चुअस का मतलब क्या होता है बताइए? ट्यूमल्चुअस का मतलब होता है कोलाहल, कोलाहल या शोर शराबा बोलते हैं, पेंडिमोनियम। इसका सही आंसर यहां करेंगे अप्रोर। क्या करेंगे इसमें? अप्रोर, ठीक है ना। क्लैरिटी का मतलब होता है स्पष्टीकरण, पीस का मतलब होता है शांति, काफी सब आसान ऑप्शन दिया है, ऐसा ऑप्शन है कि इसमें क्या डिस्कस करें हम, ठीक है ना। सरप्राइज का मतलब क्या होता है? अचंभित होने के अर्थ में, सरप्राइज अचंभित, जिसको आप बोल सकते हैं एस्टोनिश। क्या बोलेंगे हम लोग? एस्टोनिश, है ना, ऐसा। क्लैरिटी का मतलब होता है स्पष्ट, स्पष्टीकरण के अर्थ में। आगे बढ़ते हैं, इंट्रीगुइंग, क्या लिखा मीनिंग? इंट्रीगुइंग, बताइए इंट्रीगुइंग का सही आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर करिए आप लोग। चलिए मनीष कुमार भी जुड़ चुके हैं, वेरी गुड। इंट्रीगुइंग का सही आंसर बताइए, इंट्रीगुइंग का। चलिए हम लोग बात कर रहे थे अभी इंट्रीगुइंग के बारे में। इंट्रीगुइंग का मतलब होता है मजबूती से पकड़ने के अर्थ में, ठीक है। तो आपने देखा इसका सही आंसर क्या हो गया? ग्रिपिंग हो गया। मोनोटोनस का मतलब होता है डल, ड्रेरी या ग्लूमी, यानी उदास या नीरस के अर्थ में होता है। साइमल्टेनियस का मतलब सेम टाइम पर दो अलग अलग घटनाएं जो घटित होती है उसको बोलते हैं साइमल्टेनियस। और इन्वेस्टिगेटिंग का मतलब क्या होता है? क्या करना बताइए? जांच पड़ताल करना। इसका मतलब आप बोलते हैं लुक इनटू। क्या होता है इसका मतलब? लुक इनटू, यानी जांच पड़ताल करना होता है, जांच पड़ताल करना, है ना, लुक इनटू। तो इस तरीके से हम लोग मीनिंग को यूज करते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्या है देखिए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये है, स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस मीन्स क्या होता है? स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है कि कोई भी चीज को बगैर सोचे, अगर बिना प्लान किए क्या करना, उसका यूज करने के अर्थ में, ठीक है, मतलब काम करने के अर्थ में। तो स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है अनप्लान्ड या नॉट प्लान्ड, यानी सही इसका आंसर होगा इंपल्सिव। क्या हो जाएगा यहां पर? इंपल्सिव, मतलब बिना प्लानिंग किए कोई काम को करना, ठीक है, यानी कि इसको अनियोजित कर सकते हैं, ठीक है ना, नॉट प्लान सीधे लिखिए यहां पर। प्रिजुडाइज का मतलब क्या होता है? पक्षपात होता है, पक्षपात। इसको यूज करते हैं आप लोग बायस्ड। क्या यूज करते हैं आप लोग? बायस्ड, पक्षपात, है ना। आगे बढ़ते हैं अगले मीनिंग की ओर। क्या है देखिए ध्यान से, अगला मीनिंग आपका है डेसोलेट। क्या मीनिंग दिया आपका? डेसोलेट। डेसोलेट का मतलब होता है वीरान के अर्थ में। क्या होता है इसका मीनिंग? वीरान। इसका सही आंसर हो जाएगा ब्लिक। क्या हो जाएगा बताइए? सही आंसर हो जाएगा ब्लिक। प्रोडिगल का मतलब होता है खर्चीला के अर्थ में, खर्चीला, यानी ये इसका क्या हो जाएगा? साइन हो जाएगा बेस्टफुल या एक्स्ट्रा वेजेंट कर सकते हैं आप लोग, एक्स्ट्रा वेजेंट, ठीक है, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। चलिए अगले सवाल की बढ़ते हैं। हैबिट्स में लगा दिया इनहेबिटेड। बिनाइन, बिनाइन में क्या होता है? बिनाइन का मतलब होता है काइंड होता है, काइंड दयालु होता है, है ना। इसका मतलब क्या होता है? काइंड या दयालु। सही आंसर हो जाएगा फेवरेबल। क्योंकि मिलानियन का तो मतलब होता है, जानते हैं, ईर्ष्या करने वाला। हार्स का मतलब होता है कठोर, ये दोनों एक दूसरे का साइन हो जाएगा। हार्स का सीवियर, कठोर, ठीक है। और मिलानियन का मतलब क्या होता है? मिलानियन या मिलेशियस, बुरा चाहने वाला।
बुरा चाहने वाला किसी का, ठीक है, ऐसा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्लियर है यहाँ तक बात, है ना? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपका है प्रोडिगल। देखिए अभी जो मीनिंग आया था हमें, है ना, तो प्रोडिगल का यहाँ मतलब क्या हो जाएगा बताइए? इसका मतलब हो जाएगा खर्चीला, बेस्टफुल। आप जो कुछ ऑप्शन में देख रहे हैं आगे मीनिंग वहां पे आ जा रहा है, ठीक है। तो सही इसका आंसर क्या हो जाएगा बाबू? सही इसका आंसर हो जाएगा बेस्टफुल। क्या हो जाएगा? बेस्टफुल, ठीक है। मोडेस्ट का मतलब होता है विनम्र होता है, हम्बल होता है, हम्बल होता है, ठीक है। मीक कह सकते हैं, मीक। हालांकि मीक का मतलब दब्बू के अर्थ में होता है, जो एकदम शांत रहता है, मीक का मतलब दब्बू। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? विनीत या विनम्र, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है आपका चेस्ट। इसका मतलब होता है पवित्र के अर्थ में। क्या होता है मीनिंग इसका? पवित्र, प्योर, सही है इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। डिवाइन का मतलब दैवीय होता है, डिफाइल मतलब होता है गंदा, पॉल्यूटेड। डिफाइल का मतलब क्या यूज करेंगे? पॉल्यूटेड, गंदगी के अर्थ में यूज करेंगे, गंदगी या गंदा। लिबरेट से बना है, क्या करना? किसी को मुक्त करना, फ्री कर सकते हैं, फ्री मतलब मुक्त करना, आजाद करना, स्वतंत्र करना, ठीक है, ऐसा भी नहीं होता है लिबरेटेड। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्या है देखिए ध्यान से, ऑब्लिवियस, क्या लिखा है मीनिंग आगे? ऑब्लिवियस। तो ऑब्लिवियस का मतलब जानते हैं क्या करना? किसी को भूल जाने के अर्थ में या उसको इग्नोर करने के अर्थ में, ऐसा होता है, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा इग्नोरेंट। तो ऑब्लिवियस का मतलब ही होता है क्या करना? भूल जाना या अनदेखा करने के अर्थ में बोल सकते हैं आप लोग, इग्नोरेंट हो जाएगा या ओवरलुक कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा मीनिंग। चलिए सेंसिटिव मीन्स क्या होता है जी? संवेदनशील होता है, सेंसिटिव संवेदनशील। अटेंटिव मीन्स क्या होता है? अटेंटिव क्या करना? ध्यान देना, ठीक है। ऑब्वियस का मतलब होता है क्लियर, स्पष्ट। ऑब्वियस मीन्स क्या होता है? क्लियर होता है, स्पष्ट होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है आपके स्क्रीन पे, देखिए ध्यान से। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ऑथेंटिक। बताइए क्या इसका मीनिंग हो जाएगा? ऑथेंटिक का मतलब होता है जेन्युइन। क्या होता है इसका मतलब? ऑथेंटिक का मतलब होता है प्रमाणिक या जेन्युइन कह सकते हैं आप लोग, ठीक है ना, प्रमाणिक कह सकते हैं, जेन्युइन कह सकते हैं। इसका सही आंसर, सही आंसर आपका जाएगा जेन्युइन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। काउंटरफिट का मतलब होता है फेक, मतलब क्या? नकली या जाली के अर्थ में होता है, नकली या जाली, ठीक है। डूबियस का मतलब क्या होता है? डूबियस डाउटफुल होता है, डाउटफुल, ठीक है, मतलब क्या बोलेंगे इसको? संदिग्ध के अर्थ में बोलेंगे, संशय के अर्थ में बोलेंगे। डूबियस डाउटफुल, संदिग्ध या संशय।
इनक्रेडिबल का मतलब क्या होता है? इनक्रेडिबल, अतुलनीय, अतुलनीय, ठीक है, ऐसा यूज करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्या है देखिए ध्यान से, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे रहा ये फ्लेवर गास्टेड मीन्स क्या होता है? ये भी वही मीनिंग है, फ्लेवर गास्टेड अचंभित होने के अर्थ में यूज करते हैं हम लोग, अचंभित होना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका एस्टोनिस्ड। क्या बोलेंगे इसको हम लोग? एस्टोनिस्ट बोलेंगे। जबकि टेरिफाइड का मतलब होता है भयभीत होने के अर्थ में, फ्राइटेंड, फ्राइटेंड, भयभीत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले मीनिंग की ओर। अगला सवाल क्या है आपके स्क्रीन पे देखिए, ऑस्पिशियस, क्या लिखा है मैंने आगे? ऑस्पिशियस। ऑस्पिशियस का मतलब क्या हो जाएगा? सारा ऑप्शन तो सेम ही है, इसमें क्या डिस्कस किया जाए, है ना, सारा सेम ऑप्शन है। तो ऑस्पिशियस का मतलब शुभ होता है, शुभ। क्या मीनिंग बोलते हैं इसको? शुभ। इसका सही आंसर आ जाएगा फेवरेटेड। क्या वो इसको बोलेंगे? फेवरेटेड बोलेंगे, ठीक है। टेरिफाइड का मतलब भयभीत के अर्थ में होता है, सस्पिशियस होता है संदिग्ध के अर्थ में, सस्पिशियस संदिग्ध, है ना, ऐसा। टेरिफाइड, फ्राइटेंड डर के अर्थ में होता है, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे रहा ये ग्रेजुअल, क्या है मीनिंग दिया हुआ? ग्रेजुअल मीन्स क्या होता है बताइए? ग्रेजुअल का मतलब होता है क्रमिक, है ना, क्रमिक मतलब लगातार बोल सकते हैं आप लोग, क्रमिक यानी लगातार। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए? ग्रेजुअल का सही आंसर जल्दी बताइए फटाफट इसका। चलिए ठीक है, बिल्कुल सही, हाँ। कॉन्टिन्यूअस, क्या इसको बोलेंगे हम लोग? कॉन्टिन्यूअस बोलेंगे, कॉन्टिन्यूअस। हेसी मतलब जल्दबाजी में, एब्रप्ट का मतलब होता है अचानक, सडनली, सडन होता है इसका मतलब अचानक। और अनइवन का मतलब क्या होता है? अनइवन का मतलब जो चीज उतना समान नहीं है, है ना, अनइवन इसको यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे रहा ये एस्टिमेट। एस्टिमेट का मतलब होता है मूल्यांकन करना। क्या होता है बाबू इसका मतलब? मूल्यांकन करना होता है, ठीक है। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर मूल्यांकन करना मतलब क्या यहां बोलेंगे? बिल्कुल सही है, एसेस, वेरी गुड। एसेस का मतलब होता है मूल्यांकन करना। इसी से मीनिंग बना है असेसमेंट। क्या मीनिंग बना है? असेसमेंट बना है, है ना। ये नाउन हो जाएगा असेसमेंट। और इसका अगर नाउन के बारे में बात करें तो इसका नाउन क्या हो जाएगा? एस्टिमेशन, एस्टिमेशन, ठीक है। तो ये भी यहाँ नाउन है, है ना। तो एस्टिमेशन और असेसमेंट ऐसा यूज करेंगे। डिस्कवर का मतलब खोजना होता है, सॉल्व मतलब हल करना होता है, बिलीव का मतलब होता है विश्वास करना, ठीक है, ऐसा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यह है आपका सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, मोटिव। क्या दिया मैंने यहां पर? मोटिव। मोटिव का मतलब क्या होता है? इसी मोटिव से बना है मोटिवेट। क्या देखिए, मोटिवेट का मतलब होता है उद्देश्य, है ना। और यहां पे जो मीनिंग दिया आपका दिया है मोटिव। क्या दिया मीनिंग? मोटिव। तो मोटिव का मतलब होता है पर्पस, रीजन होता है, कारण होता है, उद्देश्य होता है, ठीक है।
उद्देश्य या कारण भी कह सकते हैं आप लोग, रीजन। सही इसका आंसर क्या हो जाएगा? रीजन हो जाएगा। चांस जानते हैं संयोग, बेनिफिट का मतलब लाभ होता है, और यूटिलिटी का मतलब क्या होता है? उपयोगिता। किसी भी चीज को नहीं कहते हैं यूटिलाइज करना, यानी उसको यूज करना, ठीक है। और बेनिफिट का मतलब होता है किसी को लाभ पहुंचाने के अर्थ में बेनिफिट, लाभ, ठीक है। चलिए ये रहा आज का लास्ट सवाल, और पहले भी ये मीनिंग आ चुका है रिलक्टेंट, है ना। तो रिलक्टेंट का मतलब होता है जो काम करने के प्रति क्या होता है? अनिच्छुक होता है, अनिच्छुक। सही इसका आंसर यहाँ क्या करेंगे? अनविलिंग। क्या करेंगे यहाँ बताइए? अनविलिंग करेंगे। प्रीपोजिशन टू आता है इसके साथ, जानते हैं। अफ्रेड का मतलब है भयभीत होना। क्या होता है मीनिंग? भयभीत होने के अर्थ में होता है। और ये जो मीनिंग दिया प्लेज्ड एट समथिंग, एस टी ए मतलब समथिंग हो गया, और विथ कब आएगा? जब समबडी रहेगा, है ना। अफ्रेड के साथ भी आता है, ऑफ भी आता है, कब? जब नाउन रहेगा तब। टू भी आएगा कब? जब आगे भी वन रहेगा तब। भयभीत होना होता है। स्टडी का मतलब होता है लगातार, है ना। तो पढ़े आप लोग फ्रेज ना, फ्रेज क्या? Slow and steady wins the race, ये प्रोवर्ब पढ़ा होगा आप लोगों ने। Slow and steady wins the race, मतलब क्या इसका मतलब हुआ? इसका मतलब ये हो गया धीरे धीरे लेकिन लगातार चलने पर क्या होते हैं, अल्टीमेटली हम लोग रेस को जीत जाते हैं, ठीक है। तो ये एक छोटा सा है ना प्रोवर्ब पढ़े होंगे आप लोग। चलिए ठीक है, तो ये था आज का कंप्लीट सेशन, है ना। उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको पसंद आई होगी, और इस मेरे द्वारा स्टार्ट किए गए इस मुहिम को आपका भरपूर समर्थन और प्यार मिल रहा है, इसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। लेकिन मैं चाहता हूं कि इसको और अधिक से अधिक लोगों तक जोड़ा जाए, पहुंचाया जाए, ताकि कम से कम VOCAB के मामले में हम लोग आत्मनिर्भर बन सके और हमारी जो वर्ड मीनिंग है वह स्ट्रांग हो सके, साथ ही साथ ENGLISH में कॉन्फिडेंस पैदा हो सके। और जब ENGLISH में कॉन्फिडेंस रहेगा तो जीवन में भी कॉन्फिडेंस रहेगा, ठीक है। और हर एग्जाम को यूं ही फोड़ सकते हैं और लाइफ में भी अच्छा अव्वल रह सकते हैं। चलिए यही हम लोग है ना इसको वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।